दोस्तों, आज की video में हम बात करेंगे Hives के ट्रीटमेंट के बारे में। मेडिकल लैंग्वेज में इसको Urticaria बोला जाता है, हिंदी में कहें तो इसे पित्त उभरना कहते हैं और कहीं-कहीं लोकल लैंग्वेज में इसको दाफड़ बोलते हैं। आपके यहाँ इस समस्या को क्या बोलते हैं, अपना कमेंट ज़रूर डालें वहाँ पर, ताकि हमें भी पता चले कि आपके यहाँ इसको किस नाम से जाना जाता है। ये समस्या ऐसी है कि कभी ना कभी आपने ज़रूर फेस की होगी। सत्तर परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको ये समस्या आती जाती रहती है, तो ज़्यादा खतरनाक बीमारी नहीं है। लेकिन इसमें क्या होता है, रेड पैचेस आपकी बॉडी पर हो जाते हैं जिनमें सूजन आती है, खुजली आती है, या तो ये एक दो जगह पर हो जाएंगे या फिर पूरी बॉडी पर भी आपको महसूस दे सकते हैं। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि एक जगह पर हुए थे और आपने वहां पर खुजला लिया और वो पूरी बॉडी पर फैल गए। तो समस्या कोई ज़्यादा इतनी बड़ी विकराल नहीं, इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन इसमें खुजली होती है और आपको बड़ा अजीब सा लगता है। अगर चेहरे पर और गले पर हो जाए, कहीं बाहर भी नहीं जा सकते हैं। इसका ट्रीटमेंट भी काफ़ी अच्छा और आसान सा है, आसान सा तरीका है। लेकिन अगर आप इसके बचाव को जान लें कि किस वजह से हो रहा है, तो ट्रीटमेंट उतना ही आसान हो जाता है। हमें जाना होता है बैक में कि हमने क्या चीज़ें की हैं, क्योंकि इसके काफ़ी सारे कारण हो सकते हैं। तो कारण जान लेते हैं। पहला कारण इसका हो सकता है कि मौसम बदलने पर आपको ये हो सकती है। अगला कारण है कि जो आप कपड़े पहन रहे हैं उनसे भी आपको रिएक्शन होने की वजह से ये दिक्कत हो जाती है। आपको पसीने आ रहे हैं, आपने शर्ट चेंज नहीं, कपड़े चेंज नहीं किए, वहां पर आपको ये दिक्कत हो सकती है। आपकी कोई दवाई चल रही है, जैसे कि कोई एंटीबायोटिक आप दवाई खा रहे हैं, तो भी आपको ऐसी कंडीशन हो सकती है। अगर आप बीपी की दवाई लेते हैं तो भी आपको ये समस्या हो सकती है। या बात करें खाने की, जैसे आप दूध पी रहे हैं, आप अंडा खा रहे हैं, आप मछली खा रहे हैं, आप कोई भी इस तरह की चीज़ खा रहे हैं जो आपको नुकसान कर रही है। मूंगफली भी इसमें आती है, इसमें लहसुन, प्याज, चॉकलेट, चावल भी आते हैं। कभी-कभी मेरे पास पेशेंट आते हैं कि चावल खाए थे, खिचड़ी खाई थी, तहारी खाई थी, तो ये उस वजह से दिक्कत बन जाती है। तो हमें क्या होता है कि बैक में जाना होता है, पीछे जाना होता है, देखना होता है कि मुझे कब हुआ ये, रात हुआ था तो रात मैंने ऐसा क्या खाया था, चलो खाने मैंने ऐसा कुछ नहीं लिया, मैं तो उपवास था, मैंने क्या पहना था, क्या मुझे कोई दिक्कत थी, तो वो सारी चीज़ों को नोट करना होता है। अच्छा, छोटे बच्चों में भी ये समस्या हो जाती है, तो वो कीड़े काटने की वजह से भी हो सकती है, किसी कीड़े ने काट लिया, या फिर उनको अगर वायरल इन्फेक्शन हो गया है छोटे बच्चों को, तो भी उनमें ये कंडीशन देखने को मिल सकती है। तो हमें कारण जानना होता है, उसके बाद उपचार बड़ा आसान हो जाता है। बात फिर से वही कि ये कोई गंभीर बीमारी नहीं होती है, तो इसमें डरना नहीं है। एकदम से घबरा जाते हैं कि जी एकदम बॉडी पर क्या हो गया, आपने स्क्रीन पर देख लिया है, तो आगे कभी अब ऐसी कंडीशन किसी को होती है, आपको होती है, तो आप समझ जाएंगे कि इतनी गंभीर बीमारी नहीं है। अगर आपको कारण पता चलता है तो भी ठीक है, अगर आपको कारण नहीं पता, आपने सारी चीज़ें ढूंढ ली कि बैक में जा करके भाई मैंने ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, कुछ नहीं खाया, सब कुछ अच्छा था भाई, सब ठीक था, फिर भी मुझे Urticaria हो गया, हो सकता है वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो गया हो, तो भी घबराने वाली बात नहीं है। अब ट्रीटमेंट आप जान लीजिए, इसमें आपको क्या काम करना होता है। तो एक टैबलेट है, इसमें दो साल्ट होते हैं, एक होता है लिवोसेट्रिजिन और एक होता है मोंटील्यूकास्ट। ये ब्रांड नेम अगर मैं इसका बात करूं तो ये आती है मोंटीकोप के नाम से।
अब अगर आपको मोंटीकोप के नाम से टैबलेट मिलती है तो अच्छी बात है, आप इसे ले लें। अगर नहीं मिलती है तो मैंने साल्ट बता दिए हैं, लिवोसेट्रिजिन है और एक उसमें मोंटेलुकास्ट है, तो वो आप ले सकते हैं कॉम्बिनेशन में, जिस भी नाम से आपको मिल जाए। अब इसको इस्तेमाल कैसे करना होता है, तो आपको इसको एक गोली लेनी होती है पूरे दिन में। अगर कंडीशन ज़्यादा ख़राब है तो एक गोली सुबह एक गोली शाम ले सकते हैं, अदरवाइज एक गोली से ही काम बन जाता है। छोटे बच्चे हैं तो मोंटीकोप किड के नाम से आती है, जो छोटे बच्चे हैं उन्हें आप एक गोली दे सकते हैं। जो बड़े हैं वो मोंटीकोप के नाम से आती है, उसको आप एक गोली दे सकते हैं। कंडीशन ज़्यादा है तो वो डोज आप बढ़ा सकते हैं, सुबह शाम कर सकते हैं, अदरवाइज एक गोली से आपको आराम हो जाता है, लेते ही उसकी कंडीशन में आराम हो जाता है। तो दोस्तों अगर इस वीडियो से संबंधित कोई क्वेश्चन फिर भी आपके मन में है तो आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैसेज डाल सकते हैं, वहां पर मैं आपके आंसर करने की पूरी कोशिश करता हूं। वीडियो पर नए हैं, चैनल पर नए हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार जरूर दिखाएं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।